हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं कि IBPS PO का एग्ज़ाम अक्टूबर में होने वाला है, 13, 14 और 20 और 21 अक्टूबर को इसका एग्ज़ाम होने वाला है और लाखों स्टूडेंट इसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। और सभी स्टूडेंट के साथ आ, सभी स्टूडेंट के साथ मतलब 90% स्टूडेंट्स के साथ इंग्लिश सेक्शन एक बहुत बड़ा चैलेंज है और इंग्लिश सेक्शन को वो Solve नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से उनका सेक्शनल और ओवरऑल कट ऑफ नहीं निकल पाता है। तो इस वीडियो क्लास में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से इंग्लिश के जो ट्रिकी क्वेश्चंस हैं उनको आप पाँच सेकंड के अंदर Solve कर सकते हैं। और <clears throat> इसमें मैंने S B I P O P T के रियल क्वेश्चंस लिए हैं और ये एग्ज़ाम हुआ था 7 जुलाई 2018 को। ये मोस्ट रीसेंट क्वेश्चंस हैं, तो इसके थ्रू आपको आइडिया लगेगा कि किस तरीके के क्वेश्चन इस समय पूछे जा रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो क्लास की। इस पूरे वीडियो क्लास को आप ध्यान से देखिए और यदि आप Test Series ज्वाइन करना चाहते हैं तो adda247 की Test Series discounted Price पर अवेलेबल है। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, वहां से इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए ये है Question और the priest together with with his followers, मतलब प्रीस्ट अपने फॉलोअर्स के साथ, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस में एक सिंपल सा ग्रामर का रूल है कि जब दो नाउन, जैसे इसमें प्रीस्ट है और फॉलोअर्स है, एक सिंगुलर नाउन है और एक प्लूरल नाउन है, जब दो noun together with, along with, as well as इनके साथ जुड़ी होती हैं तो जो हेल्पिंग वर्ब आती है वो फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है। फर्स्ट सब्जेक्ट है इसमें प्रीस्ट है आपका सिंगुलर, तो यहां पर हम लिखेंगे इसमें वॉज। इस Question को मैंने Solve किया पांच सेकंड में। इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको Solve करना है। अब देखिए स्टूडेंट क्या करता है, स्टूडेंट पहले पूरे Question को पढ़ेगा, एक एक वर्ड का मीनिंग निकालेगा और उसका अर्थ जानने की कोशिश करेगा। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। ऐसा तभी करना है जब Question बहुत ज़्यादा ट्रिकी है, आपके पास अवेलेबल टाइम है और उस Question को आप, आपको लगता है कि अर्थ निकाल के आप कर सकते हैं। आपको ज़्यादा से ज़्यादा कॉमन सेंस और ट्रिक अप्लाई करना है इन क्वेश्चंस में ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर एक एक्चुअली सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का एक रूल है और सभी बुक्स में दिया रहता है, बहुत ही कॉमन सा एक रूल है कि दो नाउन जब together with, along with, as well as, in addition to इनके साथ जुड़ी होती हैं तो जो हेल्पिंग वर्ब हम लेते हैं, ठीक है, उसको हम फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लेते हैं। यहाँ पर एक सब्जेक्ट है प्रीस्ट, एक सब्जेक्ट है फॉलोअर्स। तो प्रीस्ट जो सब्जेक्ट है जो कि सिंगुलर है उसके अकॉर्डिंग हम इस हेल्पिंग वर्ब को लेंगे, ठीक है। तो इसमें आपका जो एरोनियस पार्ट है, किस पार्ट में गलती है, इसमें बी, ठीक है। तो बी यहां पर होगा, वो आपका आंसर होगा। बी किसमें है, बी है इसमें थर्ड में, बी है इसमें थर्ड में, तो आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर सेकंड नहीं होगा, आपका आंसर होगा थर्ड, क्योंकि बी थर्ड में दिया है। ठीक है, ये एक नया पैटर्न है, नए पैटर्न के स्पॉटिंग एरर है। और ये जो Question आप देख रहे हैं ये सात सात दो हज़ार अठारह के S B I P O pre के रियल क्वेश्चन हैं, इनको आप कहीं से भी चेक कर सकते हैं। मेरे कहने का मतलब यह है कि इन क्वेश्चंस के थ्रू आपको एक आइडिया होगा कि रिसेंट, मोस्ट रिसेंट पैटर्न जो है banking exams का वो क्या है। ठीक है, तो आई होप आपको ये ट्रिक समझ में आई होगी, ये Question समझ में आया होगा। आपको पूरे Question को नहीं पढ़ना है, केवल मेन चीज को देखना है कहां पर एरर हो सकती है। अब देखिए सेकंड Question मैं आपको बताता हूं, लेकिन सेकंड Question पर आने से पहले इस ऑफर के बारे में मैं जल्दी से आपको बता देता हूं। एक मैंने एक क्रैश कोर्स स्टार्ट किया है IBPS PO sure success target batch के नाम से, और इसमें मैं पूरा इंग्लिश का प्री और मेंस का पढ़ाऊंगा। इसमें current affairs, banking awareness, static G के पढ़ाऊंगा और एकदम इसमें short short क्वेश्चंस मैं आपको करवाऊंगा। इसमें डिस्क्रिप्टिव और जीडीपीआई का पढ़ाऊंगा। इसकी वैलिडिटी रहेगी थ्री मंथ्स, बाइलिंगुअल ये कोर्स रहेगा। इसका पूरा डिटेल आप नीचे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, वहां पर इसका लिंक अवेलेबल है। और इस कोर्स का जो फीस रहेगा वो रहेगा नौ सौ निन्यानवे रुपये, और इसके साथ ही आपको adda247 की Test Series भी discounted Price पर दी जाएगी। तो इस कोर्स को आप नौ सौ निन्यानवे रुपये में अभी ज्वाइन कर सकते हैं और तीन महीने की इसमें वैलिडिटी रहेगी। इसके थ्रू आप तैयारी करते हैं तो SURE SHOT सिलेक्शन होगा आपका IBPS PO pre में और मेंस में। अब देखते हैं हम सेकंड Question. देखिए ये है सेकंड Question, इसमें भी मैं आपको ट्रिक बताऊंगा। The young woman who is watching television in that room lived here for more than a year but she has never created any problem. अब यहां पर एक, एक चीज देखिए, यदि आप इसको ऐसे करते हैं, the young woman who is watching television in that room lived here, lived here मतलब ये पास्ट टेंस है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे यहां पर इसमें इसको पास्ट टेंस में कर देंगे, क्योंकि ये पास्ट टेंस है, लिव्ड पास्ट टेंस है, ठीक है। तो इसलिए आप क्या करेंगे, इसको आप पास्ट टेंस में कर देंगे, मतलब यहां पर हैज आप हटा देंगे। लेकिन इसमें एक छोटा सा ट्रिक दिया हुआ है। देखिए छोटा सा ट्रिक क्या है कि young woman who is watching television in that room, मतलब एक, एक औरत या एक महिला जो उस रूम में टेलीविजन देख रही है, ठीक है, इसका मतलब आप, आपके पास ही है, वो आपके घर में ही है, आपके, आपके हाउस में ही है और वो अभी भी वहां पर रह रही है, ठीक है। इस छोटे से सेंटेंस से, इस छोटा सा ये जो पार्ट है, इससे, इससे ये निकल के आ रहा है कि वो महिला अभी भी वहां पर रह रही है। इसका मतलब यहां पर आपको परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस का सेंस आपको इसमें डालना पड़ेगा। The young woman who is watching television in that room have been living. अब देखिए यहां पर एक ट्रिक और है कि फॉर का प्रयोग हम केवल और केवल परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस में करते हैं, तो एक ये भी यहां पर ट्रिक है। तो इस ट्रिक को यदि आप अप्लाई करते हैं, क्योंकि फॉरन सेंस का प्रयोग हम केवल परफेक्ट और परफेक्ट टेंसेस में करते हैं, इसलिए यहां पर आपको, यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, हैव बीन लिविंग करना पड़ेगा, ठीक है। ये इसमें गलती है। आई होप आपको ये अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। और बी पार्ट इसमें इसमें इरोनियस पाथ है, इसमें गलती है। बी कहां पर दिया है? बी दिया है फोर्थ में, तो इसलिए आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर होगा फोर्थ। इस Question को मैंने आपके सामने Solve किया है, पांच सेकंड में इसको मैंने Solve किया है और ये रियल Question आपके सामने है। तो आप देख सकते हैं कि ये है Question का लेवल और इस तरीके से इन Question को आपको Solve करना है। अब देखिए नेक्स्ट Question ये है, इसमें देखिए आपको केवल कॉन्सेप्ट को पकड़ना है, पूरा सेंटेंस नहीं पढ़ना है। इसमें ईच ऑफ द लिखा है, ठीक है, तो ईच ऑफ द का कॉन्सेप्ट इसमें निश्चित रूप से इन्वॉल्व है। जब अगर शुरू में ईच ऑफ द लिखा है तो ईच ऑफ द का कॉन्सेप्ट इसमें कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है। और ईच ऑफ द के बाद हम जो नाउन लगाते हैं वो प्लूरल लगाते हैं, लेकिन जो हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं वो सिंगुलर लगाते हैं, लेकिन इसमें दी है प्लूरल और ये पार्ट दिया है डी में, तो आपका आंसर क्या होगा? डी कहां पर दिया है? डी दिया है थर्ड में, आपका आंसर होगा थर्ड। देखिए ये मैंने इसका आंसर निकाला पांच सेकंड के अंदर। इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है। लेकिन आप लोग क्या करोगे, स्टूडेंट क्या करेगा, इस पूरे Question को पढ़ेगा शुरू से आखिरी तक, सारे वर्ड्स का मीनिंग निकालेगा, ठीक है, कंडक्ट का क्या मतलब है, सेमिनार का क्या मतलब है, इंटरनेशनल का क्या मतलब है, ईच का क्या मतलब है, चोजन का क्या मतलब है। ऐसे नहीं करना इन क्वेश्चंस को। यहां पर इतना टाइम नहीं है, एग्जामिनेशन हॉल में आपके पास इतना टाइम नहीं है। देखिए एग्जामिनर आपसे एक्सप्लेनेशन नहीं मांग रहा है कि अपने आंसर को आप जस्टिफाई करिए। Examination is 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 not asking for the justification of your answer. उनको सिंपल आपका आपका एक ऑप्शन उनको वो मांग रहे हैं, ऑप्शन आपको उनको निकाल के देना है कि यहां पर इसमें गलती है, क्या गलती है, क्यों गलती है, कैसे गलती है, ये वो आपसे नहीं पूछ रहा है, ठीक है। तो इसलिए इस ट्रिक को अप्लाई करके इन क्वेश्चंस को आपको करना है और ऐसा करते हैं तो आपके लिए काफी अच्छा होगा, आपके सिलेक्शन के लिए काफी अच्छा होगा। लेकिन यदि आप ट्रेडिशनल मेथड अपनाएंगे, पूरे Question को पढ़ेंगे, सारे वर्ड्स का मीनिंग निकालेंगे और मेहनत करते जाएंगे, मतलब मेहनत इन द सेंस के बिना सोचे समझे, बिना टारगेट सेट किए आप मेहनत करते जाएंगे, आपका सिलेक्शन नहीं होगा। ये मैं आपको स्टाम्प पेपर पर लिख कर दे सकता हूं। लेकिन यदि आप स्मार्ट स्टडी करते हैं तो निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन हर स्टेप पर होगा, आपका प्री में भी होगा, मेंस में भी होगा, जीडीपीआई में भी होगा, डिस्क्रिप्टिव में भी होगा। और मैं अपने पेड कोर्सेज में ये सारी tricks बताता हूं और इसीलिए इस, यही एकमात्र रीजन है कि हमारे English Advantage चैनल की तरफ से जेन्युइन सिलेक्शन सबसे ज़्यादा हैं। काफ़ी काफ़ी ज़्यादा सिलेक्शन हमारे मंथली होते हैं बैंकिंग और ssc एग्जाम्स में। अब देखिए ये है, आपको पूरा सेंटेंस नहीं देखना है, कॉन्सेप्ट देखना है। Needless to say no sooner, इसमें देखिए नो सूनर एक वर्ड आया है, तो नो सूनर जब आया है तो कहीं ना कहीं इसमें नो सूनर का कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व होगा। और नो सूनर के बाद हम क्या लगाते हैं, हम वेन नहीं लगाते, हम देन लगाते हैं। नो सूनर के बाद हम देन लगाते हैं, T H A N then. इसमें क्या दिया है, when. When किसके साथ लगाते हैं, हार्डली के साथ, ठीक है। तो ये गलती जो है ये कहां पर है, सी पार्ट में गलती है। इसमें तीन सेकंड में मैंने इसका आंसर निकाला है। और सी कहां पर है, सी है सेकंड में, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा सेकंड। आंसर सामने आ गया।
ठीक है, आपको पूरे Question का मतलब नहीं निकालना है, नहीं पढ़ना है। और देखिए ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं इनके बेस पर जो क्वेश्चंस होते हैं वो बिल्कुल सही होते हैं। मतलब जैसे नो सूनर है तो उसके बाद देन ही आएगा, T H A N then आएगा, उसके बाद W H E N when नहीं आएगा और T H E N then नहीं आएगा। ठीक है, ये एक बहुत ही कॉमन सा रूल है, बहुत ही सिंपल सा रूल है और सारे स्टूडेंट जो बिल्कुल बेसिक इंग्लिश की तैयारी कर रहे होते हैं उनको ये सारे रूल पढ़ाए जाते हैं कि कहाँ पर हार्डली आएगा, कहाँ पर नो सूनर आएगा। ठीक है, पूरे Question को आपको नहीं पढ़ना है, उसका मीनिंग आपको नहीं निकालना है। चलिए अब हम, अब हम देखते हैं नेक्स्ट Question. देखिए इसमें देखिए इसमें देखिए नीदर दिया है और नॉर दिया है। ठीक है, तो इसमें कहीं ना कहीं नीदर और नॉर का कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व होगा। नीदर और नॉर में हम क्या करते हैं कि नीदर के बाद एक नाउन आता है, नॉर के बाद एक नाउन आता है। तो जो हेल्पिंग वर्ब हम लेते हैं वो बाद वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लेते हैं। मतलब एक सब्जेक्ट तो है नीदर के बाद यानी स्टेट्स, और एक सब्जेक्ट है नॉर के बाद। नॉर के बाद सब्जेक्ट क्या है? सिटी कारपोरेशंस है सब्जेक्ट। तो सिटी कारपोरेशंस जो कि प्लूरल नाउन है, इसके अकॉर्डिंग हम यहां पर सब्जेक्ट लेंगे। और चूंकि चूंकि नाउन जो है वो प्लूरल में है, इसलिए इसलिए वर्ब कैसी लेंगे हम? प्लूरल लेंगे। यानी केयर्स के स्थान पर इसमें केयर आएगा। और ये जो पार्ट है ये किस पार्ट में गलती है? सी पार्ट में। और सी कहां पर है इसमें? सेकंड में। तो आपका आंसर क्या होगा इसका? सेकंड। आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं क्वेश्चंस को कर रहा हूं, किस तरह से मैं क्वेश्चंस की ट्रिक को पकड़ के आपको बता रहा हूं, और इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है। इस तरीके से आप क्वेश्चंस को करते हैं तो कोई रोक नहीं सकता आपको। अब हम देखते हैं next question. Tribal angst over economic issues leading to the scapegoating of non-tribal long time residents reflect. देखिए इसमें मेन सब्जेक्ट क्या है? इसमें मेन सब्जेक्ट है ट्राइबल एंग्स्ट। ट्राइबल एंग्स्ट मतलब ट्राइबल लोगों का गुस्सा। ट्राइबल लोगों का गुस्सा जो है वो है सिंगुलर, तो इसलिए इसमें इसमें जो हेल्पिंग वर्ब आएगी वो आएगी सिंगुलर। ये है आपकी हेल्पिंग, ये है आपकी वर्ब। ठीक है, तो वर्ब में क्या लगा है? एस लगा है, और एस ही लगेगा। एस क्यों लगेगा? क्योंकि सब्जेक्ट जो है वो है सिंगुलर। पूरा Question आपको नहीं पढ़ना है, और चूंकि ये चीज सही है तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा? इसलिए इसका आंसर होगा नो एरर, यानी इसमें आपका आपकी गलती होगी फाइव। ठीक है, टू के बाद हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं, टू के बाद इसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी है, बाकी सारी चीजें सही हैं। गुस्सा जो होता है वो किसी चीज के ऊपर होता है, तो एंग्स्ट के बाद हम ओवर लगाते हैं तो ओवर भी सही है। Leading to the scapegoating of non tribal long time residents, तो ये चीज भी सही है। स्केप गोटिंग का क्या मतलब है? देखिए इस सेंटेंस का मैं थोड़ा सा मतलब बताता हूं आपको। ट्राइबल एंग्स्ट मतलब ट्राइबल लोगों का जो गुस्सा है over economic issues, economic issues के ऊपर ट्राइबल लोगों का जो गुस्सा है, leading to the scapegoating, leading to the scapegoating, leading to the scapegoating का मतलब है कि ट्राइबल लोगों का जो गुस्सा है उसकी वजह से जो नॉन ट्राइबल नॉन ट्राइबल जो लोग हैं वो बलि का बकरा बन रहे हैं। स्केप गोटिंग का मतलब होता है बलि का बकरा बनना, मतलब ट्राइबल लोगों के गुस्से का जो असर है वो नॉन ट्राइबल लोगों, लोगों की जो पॉलिसीज है उन पर पड़ रहा है। ठीक है, तो इसका मोटा मोटा सा मीनिंग ये है। फोर्ज का अर्थ होता है, फोर्ज का मतलब किसी चीज को कॉपी करना भी होता है, गलत तरीके से बनाना भी होता है। तो फोर्ज का मतलब यहां पर मेक है एक्चुअली। तो डी यहां पर आपका इसका, सॉरी, ई यहां पर आपका सही आंसर होगा, मतलब इसका आंसर होगा फाइव यानी नो एरर। देखिए, the prime minister has great power of implementing some useful schemes. Prime minister के पास एक ग्रेट पावर है इन स्कीम्स को इंप्लीमेंट करने के लिए। ऑफ के बाद हम आईएनजी फॉर्म लगाते हैं, लगा हुआ है, स्कीम सही है यहां पर। बट द मिनिस्टर्स, मिनिस्टर्स के बाद हैव लगा है, मिनिस्टर्स प्लूरल नाउन है तो हैव लगा है, हैव इवन। देखिए जब हम इवन वर्ड का यूज करते हैं इवन, तो उसके बाद हमेशा एडजेक्टिव के कंपैरेटिव डिग्री का हम यूज करते हैं। जैसे यदि मैं आपसे बोलूं कि A is, A is, A is greatest, ठीक है, ए इज ग्रेटेस्ट, उसके बाद मैं बोलता हूं B is even greater than A, ठीक है, मतलब ए बी से बड़ा है लेकिन बी सी से भी बड़ा है या बी ए से भी बड़ा है। तो इस तरीके से जब ये, ये वर्ड आता है इवन, तो इसके बाद हम कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो यहां पर ग्रेटेस्ट के स्थान पर इसमें आएगा ग्रेटर, और इसमें आपका जो डी है वो एरोनियस पार्ट है, और ये एरोनियस पार्ट कहां दिया है, एरोनियस पार्ट दिया है थर्ड में, इसलिए आपका आंसर होगा थर्ड। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। The blunder mistake was the apparent failure of detectives to inform the parole board that the murderer has threatened to return to kill her. क्या गलती है इसको, इस पूरे सेंटेंस को ध्यान से देखिए। देखिए ब्लंडर और मिस्टेक एक ही बात होती है, इसलिए ब्लंडर के साथ मिस्टेक नहीं आएगा और मिस्टेक के साथ ब्लंडर नहीं आएगा। यानी ये जो वर्ड, ये जो कॉम्बिनेशन है, ये है आपका सुपरफ्लुअस कॉम्बिनेशन। ब्लंडर का मतलब ही होता है मिस्टेक। ठीक है, तो ब्लंडर और मिस्टेक साथ में नहीं आएंगे। ए पार्ट जो है इसमें गलत पार्ट है, और ए कहां दिया है, ए दिया है फोर्थ में, इसलिए आंसर होगा इसका फोर्थ, फोर इसका आंसर होगा। अब देखिए ये हैं आपके नए पैटर्न के पैराजंबल के क्वेश्चन, इनको कैसे करना है, ये हैं आपके ऑप्शंस। देखिए crashes in the early days, किस चीज की बात हो रही है यहां पर, जो प्लेन क्रैश होता है, प्लेन दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है, उसको हम बोलते हैं क्रैश, और ये एक काउंटेबल नाउन है, तो यहां पर हमने बोल दिया crashes. Crashes in the early days मतलब अर्ली डेज में जो विमान क्रैशेस होते थे, विमान की दुर्घटनाएं होती थी, उनके बारे में हम इसमें बात कर रहे हैं। इस पैराजंबल में करना क्या होता है, इस पैराजंबल में आपको ये करना है कि एक सेंटेंस दिया है, पांच पार्ट में डिवाइड है। फर्स्ट पार्ट जो है वो पहले से, फर्स्ट पार्ट मतलब अरेंज्ड है, फर्स्ट पार्ट की पोजीशन चेंज नहीं होगी, बाकी जो पार्ट हैं उनकी पोजीशन चेंज करके आपको इसको एक कोहिरेंट पैराग्राफ में चेंज करना है। ठीक है, तो crashes in the early days, Crashes in the early days, किस चीज के क्रैशेस, किस चीज के क्रैशेस के बारे में बात हो रही है? Crashes in the early days of commercial jet, commercial jet, commercial jet जो प्लेन होते हैं उसके क्रैशेस की हम बात कर रहे हैं। तो crashes in the early days of commercial jet, ठीक है। अब ये जो यहां पर लिखा है टेंडेड, ये एक वर्ब है और इसके बाद हम क्या लगाते हैं, इसके बाद हम हमेशा टू लगाते हैं, टेंड टू और टेंडेड टू, ठीक है। तो यहां पर पहले क्या आएगा, बी, और बी के बाद आपका ये वाला टू वाला जो पार्ट है जो कि ए के फॉर्म में दिया है ये जुड़ जाएगा। तो बी और ए इसमें आपका कॉम्बिनेशन बनेगा। अब बी और ए के कॉम्बिनेशन कितने हैं इसमें, केवल एक कॉम्बिनेशन है बी और ए का, तो आपका आंसर हो जाएगा थर्ड, ठीक है। आपको पूरे सेंटेंस को जब पढ़ना है जब बी और ए के काफी सारे कॉम्बिनेशन दिए हो, चारों कॉम्बिनेशन में बी और ए हो, तब आपको पूरे सेंटेंस को पढ़ के एक सही कॉम्बिनेशन तक पहुंचना है कि बी ए के बाद आगे जो लेटर्स आएंगे वो क्या आएंगे। लेकिन बी ए का कॉम्बिनेशन तो एक ही है इसमें, इसलिए यही आपका आंसर होगा इसमें, ठीक है। तो देखिए इस पैराजम्बल को, इस ट्रिकी पैराजम्बल को मैंने पांच सेकंड में आपको Solve करके बताया। इस तरीके से इनको आपको Solve करना है। चलिए एक Question और देखते हैं। ये हैं इसके options. There have been a lot of, ठीक है, हाल ही के समय में बहुत ज्यादा रहा है। ए लॉट ऑफ मतलब बहुत ज्यादा। ए लॉट ऑफ के बाद हम नॉर्मली किसी चीज की क्वांटिटी को लगाते हैं, ठीक है, तो नाउन की क्वांटिटी को लगाते हैं। तो there have been a lot of, देखिए यहां पर हम ड्राइवर्स भी लगा सकते हैं और यहां पर हम कंप्लेंट्स भी लगा सकते हैं, क्योंकि दोनों ही नाउन हैं, ठीक है। तो लेकिन यदि आप ड्राइवर्स लगाएंगे तो आगे सेंटेंस नहीं बनेगा, लेकिन यदि आप कंप्लेंट लगाएंगे तो सेंटेंस बन जाएगा। देखिए there have been a lot of complaints, मतलब हाल ही के समय में काफी सारी शिकायतें रही हैं। शिकायतें किसके बारे में रही हैं? रिसेंटली अबाउट, ठीक है, शिकायतें रही इसी बारे में, अबाउट। अब अबाउट के आपको, अबाउट के आगे आपको ये बताना पड़ेगा कि किसके बारे में शिकायत ही है। There have been a lot of complaint recently about, किसके बारे में रही है शिकायतें? ड्राइवर्स के बारे में, ठीक है। तो इसलिए इसमें पहले क्या आएगा? पहले आएगा बी, उसके बाद क्या आएगा? ए, और बी और ए के जो ऑप्शन है वो केवल एक है और इसका आंसर होगा फर्स्ट। इस तरीके से इन क्वेश्चंस को डील करना है। There have been a lot of drive, there have been a lot of complaints recently about drivers not obeying, not obeying के बाद आएगा obeying what? Obey का मतलब होता है किसी चीज का पालन करना। तो किस चीज का पालन करने की बात, बारे में बात हो रही है? इसमें बात हो रही है स्पीड लिमिट के बारे में कि वो स्पीड लिमिट को, स्पीड लिमिट को वो ओबे नहीं करते हैं। तो उसके बाद आपका इसमें सी आ जाएगा, बी ए डी सी इसमें सही आंसर आपका होगा। There have been a lot of complaint recently about driver not obeying, नॉट ओबी, हाँ सही है, सही है, पहले डी आएगा, not obeying the speed limit, और उसके बाद आएगा इन डाउनटाउन बोस्टन, ठीक है। तो बी ए डी सी यहां पर आपका सही आंसर होगा, ठीक है। तो इस वीडियो क्लास में मैंने 10 क्वेश्चन लिए हैं और 10 क्वेश्चन के थ्रू मैंने आपको ट्रिक बताई है किस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है। यदि आप ट्रिक को नहीं अपनाते हैं, ट्रेडिशनल तरीके से जाते हैं, तो कभी भी आप कोई भी बैंकिंग एग्जाम नहीं निकल पाए, निकाल पाएंगे। ये मैं आपको लिख के दे रहा हूं। आपको ट्रिक को और कॉमन सेंस को अप्लाई करना है हर स्टेप पर, चाहे वो प्री हो, चाहे मेंस हो, चाहे वो जीडीपीआई हो, चाहे वो डिस्क्रिप्टिव हो, हर, हर, हर स्टेज पर आपको ट्रिक को अप्लाई करना है और हर सेक्शन में आपको ट्रिक को अप्लाई करना है, तभी आप कोई भी बैंकिंग एग्जाम निकाल पाएंगे। इसको आप लिख के एक जगह रख सकते हैं आराम से और उसके बारे में सोच सकते हैं आप, ठीक है। तो इस तरह के वीडियो क्लासेस मैं और भी अपलोड करता रहूंगा English advantage यूट्यूब चैनल पर। और यदि आप हमारी पेड क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो अभी एक शानदार ऑफर चल रहा है जिसमें आप केवल एक हज़ार रुपये में 3 महीने के लिए IBPS PO का इंग्लिश का और करंट अफेयर्स का, अ, कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको वीडियो क्लासेस मिलेंगी, पीडीएफ्स मिलेंगी, ई बुक्स मिलेंगी और Test Series जो है वो discounted Price में मिलेगी। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, वहां से इन इस कोर्स को आप तुरंत ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पर मेरे नंबर दिया है, call and WhatsApp number nine eight nine three seven one double nine double three, इस नंबर पर भी आप मुझसे कभी भी कॉल कर सकते हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.